तो यार आज है 12 सितंबर 2020 और मैं हूं अभी Gamesouk.in के स्टोर पर, जो कि एक गेमिंग स्टोर है गुड़गांव में, जहां पर आपको pre build PCs, gaming consoles, games games की सारी एक्सेसरीज वगैरह सब कुछ मिल जाती है। और सबसे अच्छी बात है कि Gamesouk.in की अपनी एक वेबसाइट भी है, जहां से आप प्री बिल्ड पीसीज या फिर और चीज़ें जो है ऑर्डर करके अपने घर तक मंगवा सकते हो। तो मुझे एक अपने नए वाले GAMING PC के लिए कुछ चीज़ की रिक्वायरमेंट थी, क्या चीज़ है वो मैं आज लेने आया हूँ, वो मैं बताता हूँ आपको। बट उससे पहले बता दूँ, काफ़ी सारी एक्सेसरीज आई हुई है, जैसे कि हेडफोन्स वगैरह, अपने प्री बिल्ड पीसीज तो है ही है। इसके अलावा प्ले स्टेशन का थोड़ा बहुत सामान आने लग गया है अब, बहुत जल्दी जो है पी एस फोर भी आ जाएगी, स्लिम जो आता था बंडल। अभी इसमें गोल्ड हेडफोन्स आए हुए हैं, वी आर आया हुआ है, वेबसाइट से डायरेक्ट ले सकते हो। कंट्रोलर आए हुए हैं, ये भी वेबसाइट पर डला हुआ है, एक ही पीस बचा है लास्ट। और एक्सबॉक्स वाले जो पीसी में यूज़ होते हैं कंट्रोलर, वो आए हुए हैं। गेम्स तो है ही इसके साथ साथ। तो वेबसाइट चेकआउट कर लो और वहाँ से जो आपको पसंद आ रहा है ले लो। जो वेबसाइट पे चीज़ें लिस्ट नहीं है वो आप सीधा गुड़गांव पे स्टोर पर आकर भी ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दे दिया मैंने, लिंक्स मतलब Location यहाँ की और एक गूगल मैप का लिंक, वहाँ पे क्लिक करते ही सीधा आप स्टोर के बाहर आ जाओगे। Second Floor पे Shop No - 202 है। तो अगर वैसे आपको Location से पता नहीं चल रहा तो देख लेना, क्योंकि Gamesouk.in का बोर्ड तो लगा ही हुआ है। तो भाई मैं जो चीज़ लेने आया हूँ वो है एक यूपीएस। तो आप में से बहुत लोगों को पता होगा मेरे पास ऑलरेडी एक एपीसी का 1100 वीए का यूपीएस था, बट उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है। क्या प्रॉब्लम्स है और क्यों आपके लिए एक, मतलब आप अगर एक GAMING PC ऑन करते हो तो क्यों आपके लिए एक यूपीएस लेना ज़रूरी है, वो सब इस वीडियो में हम बात करेंगे। इसके अलावा भाई मैं यूपीएस के यहाँ पर कोई प्राइजेस नहीं बताऊंगा, क्योंकि प्राइजेस जो है वो बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रहे हैं, कभी नीचे जा रहे हैं कभी ऊपर। तो जब भी अभी चलो मैं आपको प्राइस बता भी दूंगा, बट वो प्लीज़ आप इतना ध्यान में रखना कि वो जो प्राइस है ना वो सिर्फ आज के लिए है। अगर आप अगले हफ्ते आते हो स्टोर पे लेने के लिए तो भाई प्राइस हो सकता है कम भी मिले, प्राइस ज़्यादा भी मिले। तो ये चीज़ मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ। दूसरी चीज़, यूपीएस हम वेबसाइट पे नहीं बेच रहे हैं, उसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि यूपीएस जो होते हैं वो बहुत भारी होते हैं, तो शिपिंग करने में बहुत पैसे लग जाते हैं, जो कस्टमर भी ऑब्वियस सी बात है नहीं चुका नहीं चुका पाता है। तो जो लोग यार गुड़गांव या गुड़गांव के आसपास रहते हैं वो स्टोर पर आकर ले जा सकते हैं, क्योंकि अमेजोन से हम सस्ता ही देंगे यूपीएस आपको। और अगर आप गुड़गांव से कहीं बाहर रहते हो, आप आ नहीं सकते हो, शिपिंग ही आपको करवानी है, तो आपके पास अमेजोन ही ऑप्शन है, क्योंकि भाई अमेजोन की अपनी डिलीवरी सर्विस है, इसलिए उनको डिलीवरी का इतना खर्चा बैठता नहीं है और वो शिप कर देते हैं सस्ते में। बट हम कर नहीं सकते, इसलिए हमने वेबसाइट पर भी लिस्ट नहीं करा है। बट अगर आप स्टोर से लेकर जाओगे तो पक्की बात है भाई, चाहे पचास रुपये सस्ता मिले, बट अमेजोन से आपको सस्ता देंगे। तो बात करते हैं कौन कौन से मॉडल्स के यूपीएस हमारे पास है और क्यों ज़रूरी है, उसके बाद मैं बात करूंगा। तो यूपीएस में तो ना ज़्यादातर आजकल चल रहे हैं सिर्फ दो ब्रांड, वो है माइक्रोटेक और एपीसी। और जो GAMING PCs है ना उनके लिए मैं हमेशा एपीसी ही रेकमेंड करता हूँ, मैं माइक्रोटेक का ज़्यादा रिकमेंडेशन देता नहीं हूँ। जो आपके पास नॉर्मल पीसीज है ना दस पंद्रह हज़ार वाले, उनमें आप माइक्रोटेक यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन GAMING PC में एक अच्छे ब्रांड का यूपीएस होना ज़रूरी है। अब कितने कितने साइज़ के आते हैं या वीए बोलते हैं इनमें, तो कितने कितने वीए के आते हैं वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले है भाई एपीसी का ये सिक्स हंड्रेड वीए का यूपीएस, बहुत ही मिनिमम, मतलब जिनके पास पीसी है ना भाई वो बजट किंग वाला GTA 5 वाला, यानी कि बत्तीस सौ जी यूज़ कर रहे हैं, चौंतीस सौ जी यूज़ कर रहे हैं, या ग्राफिक कार्ड भी अगर यूज़ कर रहे हैं तो बहुत छोटे वाला टेन फिफ्टी टी आई या छोटे वाले ग्राफिक कार्ड, उनके लिए भाई ये वाला यूपीएस जो है वो बिल्कुल बेस्ट है। प्राइस इसका चलता रहता है ऊपर नीचे, तो आज का प्राइस ये थर्टी टू हंड्रेड है, अमेजोन पे आप चेक करोगे थर्टी फोर का मिल रहा होगा ये। हो सकता है चेंज हो जाए, हो गया हो, या हो सकता है हमारे पास भी सस्ता हो गया हो, महंगा हो गया, कुछ नहीं कह सकते। आज के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन तो भैया इसका प्राइस थर्टी टू हंड्रेड हो गया, मैंने आपको बता ही दिया किन लोगों के लिए सही है। छोटे पीसी के लिए है भाई ये। अगर किसी का इससे बड़ा पीसी है, ग्राफिक कार्ड थोड़ा हैवी है, जैसे sixteen sixty super, twenty sixty, twenty sixty super, तो भाई उनके लिए है ये एपीसी का ग्यारह सौ वी ए का, वो था छः सौ वी ए, ये है ग्यारह सौ वी ए। तो जैसे कि मैंने बताया किन लोगों के लिए है, थोड़ा हैवी ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं उनके लिए है। इसका करंट प्राइस चल रहा है सिक्सटी टू हंड्रेड रुपीज़, अमेजोन पे सिक्सटी फाइव हंड्रेड का है ये। स्टोर का प्राइस है, ऑनलाइन तो हम बेच ही नहीं रहे हैं, तो ये आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। करंटली मैं अपने दोनों ही पीसी में ये वाला यूज़ करता था, बट मैं बताता हूँ दिक्कत मुझे हुई क्या। मैंने ना मतलब उस टाइम पे ज़्यादा रिसर्च करी नहीं और ये वाला यूपीएस ले लिया छः सौ वी ए का, जबकि मेरा जो पीसी है ना वो है भाई ट्वेंटी एट्टी टी आई और Ryzen nine thirty nine hundred X. तो उनकी जो पावर कंजप्शन है काफ़ी ज़्यादा है, अराउंड साढ़े आठ सौ वोट का पावर सप्लाई लगा हुआ है उसमें। तो जब ना वो यूपीएस तो चला देता है पीसी, बट एकदम से जब मैं हैवी गेमिंग करता हूँ ना तो भाई यूपीएस पूरा लोड उठाता है, तो वो झेल नहीं पाता है लोड, और एकदम से जो है वो बीप मार जाता है या फिर फ्लक्चुएट कर जाता है। तो वो ये वाला यूपीएस मेरे किसी काम का नहीं बचा था, क्योंकि भाई पीसी इतना हाई एंड है तो इतनी पावर ये यूपीएस दे नहीं पा रहा था। लेकिन छोटे पीसी के लिए, छोटे पीसी मतलब जो हमारा यूट्यूबर पीसी है उस जैसे पीसी के लिए ये काफ़ी है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अब मुझे किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है भाई, वो है ये वाला यूपीएस जो कि है पंद्रह सौ वीए का। तो ये है एपीसी का फिफ्टीन हंड्रेड वीए का यूपीएस। ये 875 वोट तक की पावर सप्लाई का लोड झेल लेगा, जबकि मेरी पावर सप्लाई है साढ़े आठ सौ वोट की। सॉरी 870 वोट नहीं है, 865 वोट तक की पावर सप्लाई का वो जो लोड है झेल लेगा। तो अगर मान लो मेरा पूरा पीसी पूरे हाई पावर पे भी चलता है तो 850 से ज़्यादा तो वो ऑब्वियस ही बात है पावर नहीं कंज्यूम करेगा, और ये जबकि 865 तक संभाल लेगा। तो इसमें अब जहाँ तक मुझे लगता है भाई बीप नहीं होना चाहिए, लगता क्या कंफर्म है कि बिल्कुल भी बीप नहीं मारेगा, तो इसलिए मैंने ये वाला खरीदा। इसका प्राइस थोड़ा महंगा है भाई और ये बहुत लिमिटेड स्टॉक में ही रहता है। तो जो हाई एंड पीसी है ना, जिनके twenty eighty, twenty eighty super, twenty eighty T I, वो लोग ये वाला यूपीएस ही लो, छोटा लेने का कोई मतलब नहीं बनता। घर जाकर आपका बीप ही मारेगा तो कोई दिक्कत नहीं, मतलब दिक्कत होगी फिर आपको। ये कुछ सत्रह अठारह कभी उन्नीस हज़ार का चलता रहता है। करंट प्राइस तो मैं अभी क्या ही बताऊँ, मतलब इतनी ज़्यादा फ्लक्चुएशन आती है इसके रेट में। तो तो आ सकते हो आप Gamesouk.in पे। भाई यूपीएस लेना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है मैं आपको वो समझा देता हूँ। ऐसा नहीं है कि हमारा स्टोर है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ यूपीएस लेना ज़रूरी है, बट हम रखते हैं भाई और रेकमेंड भी सबको करते हैं कि जो जो GAMING PC ले रहा है प्लीज़ आप एक यूपीएस ज़रूर लो। सबसे पहली चीज़ भाई, आपके हार्डवेयर में कुछ भी इशू आ सकता है। मान लो इंडिया में तो यार वोल्टेज की बहुत प्रॉब्लम रहती है, लाइट की बहुत प्रॉब्लम रहती है, कभी भी लाइट आ जाती है कभी भी चली जाती है, या वोल्टेज ऊपर नीचे होती रहती है। तो उससे क्या होता है, एक तो आपका डेटा लॉस हो सकता है। मान लो जो एडिटर है या गेमिंग कर रहा है तो बीच में एकदम से फ्लक्चुएट मारेगी लाइट और आपका पीसी बंद हो जाएगा विदाउट यूपीएस वाला। तो उससे क्या होगा, फिर आपका सारा डेटा लॉस हो सकता है। कोई कॉपी पेस्ट कर रहे हो या कट पेस्ट कर रहे हो तो सारा डेटा गायब हो जाएगा आपका। दूसरी चीज़, हार्डवेयर में इशू आ सकता है, जैसे कि मैंने बताया।
तो ये भी दिक्कत रहती है भाई, कभी-कभी कुछ पार्ट फूक जाते हैं या फिर एकदम से ज़्यादा जो है वो एकदम पावर आ जाती है, तो काफ़ी अच्छे रहते हैं। इसलिए मैं माइक्रोटेक सजेस्ट नहीं करता, एपीसी सजेस्ट करता हूँ। तो ये फ्लक्चुएशन वगैरह अच्छे से झेल लेता है, प्लस बैकअप भी इनका अच्छा रहता है। तो भाई इतने सारे पैसे अगर पीसी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक यूपीएस लेने में कोई बुराई नहीं है। मतलब 2 लाख का अगर पीसी लोगे तो ये सत्रह अठारह हज़ार का यूपीएस ले सकते हो। कोई अस्सी नब्बे हज़ार का पीसी ले रहे हो तो ये छः हज़ार दो सौ का यूपीएस ले सकते हो। और कोई छोटा वाला पीसी ले रहा है तीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, चालीस हज़ार, तो ये अपना बत्तीस सौ रुपये वाला यूपीएस ले लो थर्टी टू हंड्रेड में, बट ले लो यार ज़रूर। और अभी नहीं है ना तो आपके पास पैसे तो भले ही थोड़े टाइम बाद ले लेना, बट ले ज़रूर लेना। तो यार फटाफट से मैं भी अपना नया यूपीएस लेकर जाता हूँ पंद्रह सौ वी ए का, और घर जाके सेटअप करता हूँ और देखता हूँ कि भाई बीप मारेगा या नहीं मारेगा। खैर मैं सेटअप करने के बाद आपको बता ही दूंगा। हैवी गेमिंग करूँगा और एकदम से लाइट को मतलब एमसीबी डाउन करूँगा, देखूंगा फ्लक्चुएशन होते वक्त पीसी बंद होगा या नहीं होगा। चलते हैं जी फिर पूरा एड्रेस वेड्रेस वेबसाइट का लिंक सब दे रखा है भाई। पीसी आए हुए हैं, बजट किंग है अपना, GTA 5 gaming PC है। GTA 5 किसी को खेलनी है तो अट्ठाईस तीस हज़ार में इतना मस्त पीसी बन जाएगा, वो दे रखा है वेबसाइट पे। इसके अलावा यूट्यूबर्स पीसी है, किसी को यूट्यूब कंटिन्यू करना है, एडिटिंग करनी है, गेमिंग करनी है, स्ट्रीमिंग करनी है तो अस्सी हज़ार के आसपास की रेंज का एक नंबर का पीसी है। आई फाइव पीसी है, गेमिंग करनी है किसी को टेन एटी पी लेवल सारी अल्ट्रा सेटिंग्स हाई सेटिंग्स करके तो वो भी कर सकते हो, वो अलग से पीसी है। I three वाला भी पीसी है सिक्सटीन सिक्सटी के साथ। और इसके अलावा कस्टम पीसी बनवाना चाहते हो तो स्टोर पर आ सकते हो। फ़ोन नंबर हमने यार हटा दिए क्योंकि बहुत फ़ोन आ रहे थे जिसमें से आधी ज़्यादा स्पैम कॉल्स थी, तो मैं उसको कुछ सोल्यूशन ढूंढ रहा हूँ, देखते आगे जाके होता है नहीं होता है कुछ। जब तक के लिए आप स्टोर पे विजिट कर सकते हो। अपना फर्स्ट पीसी बिल्ड करना है तो कर लो। पूरे इंडिया में शिपिंग करते हैं हम यूपीएस को छोड़ के, पीसी वीसी सब आपके घर तक आ जाएगा। आप कहीं मर्जी रहते हो, कहीं मर्जी का पिन कोड हो, तो वेबसाइट चेकआउट करो, आपको सब समझ आ जाएगा। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग, नहीं नहीं मिलता क्या हूँ मैं, मतलब घर जाता हूँ, घर पे सेटअप करके अपडेट देता हूँ क्या सीन है। तो लो भैया मैं आ गया हूँ घर और ये रहा यूपीएस। सॉरी यार सेटअप आज थोड़ा बिखरा सा पड़ा है तो मैं ऐसे शूट कर रहा हूँ, मतलब ये काइंड ऑफ व्लॉग ही हो गया है। फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अंदर ज़्यादा कुछ तो निकलेगा नहीं, वही पेपर्स वगैरह ज़्यादा निकलेंगे और अपना यूपीएस निकलेगा, और फिर मैं उसको इंस्टॉल कर लूँगा फटाफट से, क्योंकि भाई रात हो चुकी है ऑलरेडी और मुझे काम करना है पीसी ऑन करके। ओ भाई साहब बड़ा स्लिम सा है और ऊंचा सा है ये तो। ओ भाई निकल भी नहीं रहा है तो। ओ, ओ तेरी, ओ भाई बच गया बच गया बच गया, अभी गिर जाता। तो भाई ज़्यादा कुछ नहीं निकला है। अंदर ये निकली है एक पॉलीथीन जिसमें कुछ वायर्स है, ईथरनेट केबल है। क्यों ईथरनेट केबल क्यों दे रखी है भाई? ओ भाई साहब इतना भारी यूपीएस। तो ये देख लो कैसा लग रहा है, मतलब ये देखो कितना स्लिम है ऊपर से, बट भारी बहुत है। दो साल वारंटी भी लिखी हुई है डब्बे में। बाकी तो मैंने आपको सब कुछ स्टोर पे ही बता दिया था। ये लो भैया, आह ओके। तो यहाँ पे एक स्लिप लगी हुई है, अच्छा क्वालिटी एश्योरेंस टेस्ट है कुछ जो उसमें लिखे हैं, और यहाँ लिखा हुआ है कि अगर सील टूटी हुई मिली है तो वारंटी वॉइड हो जाएगी। कुछ नहीं था। ये देखो ये एक मिली है भाई ये दो ईथरनेट केबल क्यों मिली है, मुझे समझ नहीं आया सही में अभी तक। अच्छा एक्सटर्नल बैटरी पैक कुछ लगा सकते हैं इसमें और भी बैटरीज। कोई नहीं भाई, जितना है मेरा तो उतना ही काम चल जाएगा। ये सारी पॉलीथीन में सामान सारा पॉलीथीन में डाल के डब्बे में रख देते हैं और ये भी डाल देते हैं। अपना यूपीएस यूपीएस काम का है बस, और कुछ काम का नहीं है। इसको कर देते हैं पैक। और पीछे देखो भाई पोर्ट्स कितने सारे हैं। तो प्लग्स के हैं यहाँ पर कितने, छः प्लग के पोर्ट हैं और एक फ़ैन के लिए आउटलेट बना हुआ है और साइड में भाई एक्सटर्नल बैटरी पैक लगाने के लिए और यूएसबी एंड सीरियल, पता नहीं भाई छोड़ो मैं लगाता हूँ फटाफट से इसको। तो ये देखो यहाँ वाले में मैं माइक्रोटेक का यूज़ करता था और साथ वाले रूम में मेरा एपीसी पड़ा हुआ है। पहले मैं एपीसी यूज़ करता था यहाँ पे भी ग्यारह सौ वी ए का। तो इसको फटाफट से बंद कर देते हैं, प्लग निकाल दूँ मैं। चलन दो चलन दो, जल्दी जल्दी निकाल देते हैं भाई लोग, सारा का सारा ये निकल गई। और यहाँ भी वायर्स की थोड़ी धजिया उड़ी पड़ी है तो इसको भी इग्नोर मारना प्लीज़। तो ये था मेरा पहले एक हज़ार वी ए का। अब लगा देते हैं भाई अपना नया यूपीएस ग्यारह सौ नहीं पंद्रह सौ वी ए, ग्यारह सौ वी ए बोल के अपमान नहीं करना। चलो जी ये आ गया है यहाँ पर। और इसमें मैंने एक खाली पीसी की ही तार दे रखी थी और कोई तार नहीं दे रखी है, तो यहाँ पे पीसी की लगा लेता हूँ अपनी। ये लो जी डन हो गया। तो ऐसा कहा जाता है कि फर्स्ट टाइम यूज़ करते टाइम मतलब करने से पहले ना छः से आठ घंटे तक इसको चार्ज कर लेना चाहिए। तो मैं अभी इसको फटाफट से चार्जिंग पे लगा देता हूँ। शिट, एक दिक्कत हो गई, इसका जो प्लग है भाई वो पावर का है और मेरे जो सॉकेट्स है वो नॉर्मल वाले हैं, तो मुझे इसके लिए एक्सटेंशन लेना पड़ेगा वो बड़े वाला जिसमें पावर के प्लग लगते हैं। शुक्र है भाई पड़ा हुआ था, वरना रात को दस बजे कहाँ मैं मार्केट में जाता। तो ये लग गया है, अब ये सॉकेट में घुस जाएगा आराम से। चलो जी ऑन कर दिया है, तो चार्ज होने देते हैं। लाइट्स वाइट्स मुझे कोई नहीं दिख रही है। ओ भाई पंखा चल गया इसका, तो आवाज़ सुनो, सुनाई दे रही है ना आवाज़, इतनी तेज़ पंखा चल गया। तो पीसी ऑन होगा। ओ क्या भाई साहब आगे इसमें तो पूरी डिस्प्ले है, सब कुछ दिखा रहा है इसके अंदर तो। ओके तो चार्ज हो रहा है, चार्ज होने देते हैं। अच्छा पंखा बंद करने का भी बटन है भाई साहब। ये देखो कुछ इस तरह की डिस्प्ले है, तो ये पंखा बंद करने का, अभी मैं इसको चला दूंगा तो पंखा चल जाएगा। ये देखो आवाज़ आ रही होगी आपको। और इसको कर दूंगा तो पंखा बंद हो जाएगा। और ये किस लिए मुझे नहीं पता, पहले पंखा बंद करते हैं। क्या है ये भाई, टाइमर टूमर का होगा, मेरे को सीखनी पड़ेगी चीज़ें। परसेंटेज बदल रही है, कुछ कुछ तो बदल रहा है। और पावर का तो सिंपल है, दबाओ और बंद और चालू। तो कुछ इस तरह का यूपीएस है। अब इसको मैं चार्ज होने देता हूँ, ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करता। उसके बाद भाई पीसी ऑन करेंगे और देखूंगा कि बीप तो नहीं हो रही। तो भाई पीसी जो है मैंने ऑन करके टेस्ट कर लिया, फुल हार्डकोर वाली गेमिंग करी, वॉर जोन खेला, बिल्कुल भी बीप नहीं हुआ। मैंने एमसीबी डाउन करके भी देखा, बीप नहीं हुआ। ऑब्वियसली बात है, होना भी नहीं था। पंद्रह सौ वी ए है, आराम से 865 वोट्स तक की पावर को झेल लेगा। मेरा तो पावर सप्लाई पूरे पीसी का भाई साढ़े आठ सौ का है, साढ़े आठ सौ भी पूरा यूज़ नहीं हो रहा होगा, तो आराम से अब चल जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, डरने की बात नहीं है, मेरे कंपोनेंट्स को कुछ नहीं होगा, तो पूरी इन्वेस्टमेंट वर्थ रही। तो भैया Gamesouk.in को चेक करो, काफ़ी अच्छे प्राइजेज है, पीसी भी काफ़ी सस्ते है मार्केट से और बाकी एक्सेसरीज भी काफ़ी सस्ती है। सबसे अच्छी चीज़ है भाई जीएसटी पेड बिल देते हैं आपको, तो वारंटी के टाइम पे कुछ नुकसान नहीं होगा। और दूसरी चीज़, कोई भी इंपोर्टेड सामान नहीं देते, सारा आपको इंडियन वाला ही मिलेगा सामान वारंटी के साथ। तो आज ही चेकआउट करो, स्टोर पे जाओगे तो स्टोर पे चले जाना, बढ़िया है, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स दे रखी है। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।